हेलो स्टुडेंट्स आप सभी का मेरे यूटुब चैनल ओर राव नोलेज में स्वागत है आज मैं आप लोग को बहुत इंपोटेंट क्वेस्टन का आंसर बताने चाह रहा हूँ तो आप लोग इस वीडियो को सुरूर से अंतक देखिए और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नहे हैं तो मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लीजिए आप क्यों सोचते हैं कि भारत में सोलर इनर्जी का भविश से उजवल है इंडिया एक ट्रॉपिकल कंट्री है उसने कटिबंधिये देश है यहाँ पर प्रियाप्त मातरा में सूरज की रोचनी मिलती है वो कंट्री होता है चो एकुएटर का आसपास यह तॉपिक ऑप कैंसर आओ त्रॉपिक ऑप कपरिकॉर्न के बीच होता है Most of the regions of India record high temperature भारत के जाध迦र भागों में high temperature record होता है प्राइपत मातरा में सूरज की रोशनी मिलती है This area has great potential for development of energy and can be utilized as the largest solar powerhouse of India और यहां पर काफी सारी संभावनाएं है solar energy के development के लिए और यहां पर largest solar powerhouse भी लगाया जा सकता है Now solar energy is becoming popular in different parts of the country अब देश के बिभिन भागू में solar energy लोग पर यह हो रहा है especially in rural and remote areas खास तोर से गाउं में और दूर दराज के छेतरों में It can be used for cooking, heating of water, pumping, street lighting इसका प्रियोग क्या जा सकता है खाना बनाने में, water को गर्म करने में, pumping, set लगाने में, street lighting में तो होता ही है तो 5 largest solar power plants in India are पवागदा solar park करनाटका, कुर्नूल अल्ट्रा मेगा solar park अंद्रप्रदीश, कामूथी solar power project तमिलनाडू, भादला solar park राजस्थान, चारणका solar park गुजरात And dear students, इसे तरह की खास जानकारी के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लिजिए और class 10 के playlist में जाएए, वहाँ पर आप लोग को बहुत सारे वीडियोज मिलेंगे All right just friends, thanks for watching